नमस्कार दोस्तों, मैं vikas mangal यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज आपको एक औषधि जो कि पूरे भारतवर्ष में ऊंट कटारा के नाम से जानी जाती है, इसमें दो वैरायटीज़ होती है। पहली वैरायटी जो है वो दूसरी है, ये सेकंड वैरायटी देखिए आप, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण वैरायटी है। इसी ये नीले फूल की है, देखिए आप, इसका फूल जो है नीलापन पे है, ये नीला फूल है इसका, देखिए आप। इस प्रकार का ये पौधा रहता है, इसे गौर से देख लीजिए, ये हर कहीं देखने को मिल जाएगा आपको। इस वाले पौधे के जो पत्ते हैं वो देखिए कम चौड़े होते हैं, ये इसके पत्ते देखिए कम चौड़े हैं। इस औषधि को ऊंट कटारा नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि रेगिस्तान राजस्थान की मरुभूमि में पैदा होने वाला पौधा है और प्राय सभी जगह ये ऊँटों के लिए भोजन है राजस्थान के अंदर, क्योंकि ऊँट इसको चबा चबा के खाते हैं, इसलिए इसका नाम ऊंट कटारा पड़ा। ये औषधि कई प्रकार के तंत्र शास्त्रों में, कई प्रकार के रसायन शास्त्रों में और औषधि शास्त्रों में काम में ली जाती है। मैंने एक ग्रंथ पढ़ा था, लुकमान हकीम जी का लिखा हुआ। उन्होंने अपने बेटे को काम संबंधी यानी सेक्सुअल प्रॉब्लम संबंधी एक ग्रंथ तैयार करवाया, जिसमें इस ऊँट कटारे के लिए उन्होंने कई गुणगान बताए। इस ऊँट कटारे के अंदर अकेली ही इतनी ताकत है दोस्तों जितनी कि एक व्याघ्रा गोली में होती है। इसका पूरा पंचांग वैसे काम में लिया जाता है, मगर इसकी जड़ की छाल सबसे अधिकता से काम में ली जाती है। आजकल प्राय लोग इसको काम में लेते नहीं है क्योंकि डरते हैं खोदने से और बड़ा ही खतरनाक है, अगर अंगुली में कांटा लग जाए तो बड़ा दर्द होता है। मैं जो कामरा चूर्ण बनाता हूँ उसके अंदर इसकी जड़ की छाल का उपयोग किया जाता है। इसकी जड़ की छाल महावीर्यवर्धक, महास्तंभक, महाकाम शक्ति को बढ़ाने वाली औषधि है दोस्तों। ये वात शामक भी है, ये लकवे में भी काम देने वाली औषधि है, ये बहुत ही गर्म स्तर की औषधि है। ये हमारे बॉडी के अंदर के मसल्स के अंदर के ब्लड फ्लो को बढ़ा देती है, जिसके कारण हमारे गुप्तांगों में इरेक्शन होता है, मतलब उत्तेजना उत्पन्न होती है इसका सेवन करने से, और स्तंभन शक्ति को बढ़ाता है, वीर्य को रोक के रखता है। किसी को यदि ये प्रॉब्लम है तो इसकी जड़ को निकाल लीजिए, किलो दो किलो, उसमें से छाल इकट्ठा कीजिए, पाव भर छाल निकल जाएगी, उसको चुका कर सुखा करके और कूट के पाउडर बना लीजिए। दो ग्राम की मात्रा सुबह दूध से और दो ग्राम की मात्रा शाम रात्रि को दूध से लीजिए। एक महीना लेके देखिए, आप व्याघ्रा लेना भूल जाएंगे। दूसरी बात यह है दोस्तों, यदि किसी को कफ की बीमारी है तो इसकी जड़ को कूट के पाउडर कर लीजिए छिलका सहित, और तीन चार ग्राम की मात्रा में शहद से चाटिए एक टाइम। आप देखेंगे कफ भी आपका बड़ा आराम से बाहर निकलने लगता है। यदि किसी को लकवे की प्रॉब्लम है तो उसमें भी इसकी जड़ का चूर्ण दे सकते हैं आप लकवे वाले को, क्योंकि बहुत गर्म स्तर की औषधि है, रक्त के फ्लो को बढ़ाती है, क्योंकि लकवे में खून जम जाता है, उसमें अच्छा काम करती है औषधि।
किसी को कफ है तो शहद में चटाइए, कफ भी बाहर निकलेगा। इस प्रकार ये औषधि कई कामों में आती है। इसका एक Tantric प्रयोग ऐसा कहते हैं बड़े बुजुर्ग, यदि किसी को ये जानना हो कि भाई लड़का होगा या लड़की होगी, वैसे आजकल ये सब गलत चीज़ें हैं, परमात्मा जो दे देता है वो अच्छा है, मगर फिर भी तंत्र के अनुसार बता रहा हूँ। मैं इस ओपिनियन में नहीं हूँ कि बेटा और बेटी में कोई अंतर हो, मैं इस ओपिनियन में हूँ कि दोनों एक जैसे होना चाहिए और दोनों एक समान हो। फिर भी यदि कोई जांचना चाहे तो शनिवार के दिन इसको निमंत्रण दें पीले चावल से, और संडे के दिन प्रातःकाल सुबह सूर्योदय से पूर्व इसको खोदें। यदि खोदने पर इसकी सिंगल जड़ निकले तो लड़का होगा और दो जड़ निकले तो लड़की होगी। ये निश्चित तंत्र का सिद्ध प्रयोग है। इससे और भी खतरनाक तंत्र प्रयोग किए जाते हैं, मगर किसी का घर बर्बाद करना ये अपना कार्य नहीं है। अपना कार्य सिर्फ इतना है कि औषधि उपयोग करें, लोगों को लाभ पहुंचाएं और लोग इसका आनंद उठा सकें। दोस्तों, मैंने आपको ये ऊँट कटारा से अवगत कराया है। इसका एक रासायनिक प्रयोग और है। इसकी भस्म के अंदर कई प्रकार की क्रियाएं की जाती है। इसकी भस्म के अंदर दूसरे धातुओं की भस्म बनाई जाती है रख करके। ये ऊँट कटारा से मैंने आपको अवगत करा दिया है। मेरा मोबाइल नंबर सात सौ एक चौवालीस पंद्रह नौ सौ पचास। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।